पाठ ग्यारह। उत्तराखंड का एक गांव रैतोली। उत्तराखंड का सुदूरवर्ती एक गांव है रैतोली, जहां हर घर शिक्षित है। यहाँ के ग्रामीणों ने अपनी मेहनत से पैदल पथ का निर्माण किया है और दुग्ध समिति बनाकर स्वरोजगार की राह खोली है। किसी सरकारी मदद का इंतजार करने के बजाय यहाँ के लोगों ने खुद को सक्षम बनाया। यह गांव चमोली जनपद में बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है। आपसी सहयोग एवं श्रमदान से यहाँ के ग्रामीणों ने रैतोली की तस्वीर को संवारा है, जहां पूरे देश में मनरेगा में भ्रष्टाचार के मामले सामने आ रहे हैं, वहीं इस गांव में इस योजना के अंतर्गत पारदर्शी तरीके से विकास के अनेक कार्य हुए हैं। देश में जब गांव की बात होती है, खासतौर पर पहाड़ के गांव की, तो मन में अशिक्षा, बेरोजगारी और मूलभूत संसाधनों के अभाव में दीनहीन सा जीवन जीते लोगों की एक तस्वीर उभरती है। ऐसे में उत्तराखंड के चमोली जनपद का Ratoli Gaon आत्मनिर्भरता की एक बेहतरीन मिसाल बनकर उभरा है। बिना किसी सरकारी सहायता के यहाँ के ग्रामीणों ने गांव की किस्मत ही बदल दी है। रैतोली गांव चारों ओर से पर्वतीय श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है। भले ही रैतोली के गरीब परिवारों ने घास और लकड़ी बेची, पर गांव के विकास को कभी अवरुद्ध नहीं होने दिया। यही कारण है कि गांव के प्रत्येक घर के लोग शिक्षित हैं। लगभग हर परिवार के कई सदस्य भारतीय सेना में हैं। इसके अलावा शिक्षा, स्वास्थ्य, पशुपालन एवं स्वयंसेवी संगठनों में भी यहाँ के लोग सेवारत हैं। गांव में अध्यापकों की भी अच्छी खासी संख्या है। इस गांव के लोग राजमार्ग पर कई नामचीन होटल चला रहे हैं। लगभग 300 की आबादी वाले इस गांव में लोगों की आजीविका का मुख्य साधन कृषि ही है, परंतु ग्रामीणों ने दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ के सहयोग से एक ग्रामीण दुग्ध समिति का गठन किया है। ग्रामीण हर रोज गांव में ही एकत्रित दूध को खुले बाजार में देने के बजाय दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ सिमली में देते हैं और उन्हें गांव में ही दूध का उचित मूल्य मिल जाता है। समिति सचिव वर्षों से यह कार्य देख रहे हैं। स्वरोजगार के प्रति ग्रामीणों का यह अनूठा प्रयास है। गांव हरा भरा रहे इसके लिए यहाँ वन पंचायत का गठन किया गया है। सभी महिलाओं को इस संगठन से जोड़ा गया है। गांव के ऊपरी भाग में भविष्य में भूस्खलन को रोकने के लिए वन पंचायत की महिलाओं ने हजारों की संख्या में पौधे लगाए हैं। वन पंचायत की सरपंच कहती हैं कि वनों को सुरक्षित रखकर ही गांव को सुरक्षित बनाया जा सकता है। शादी या अन्य समारोहों के अवसरों पर जहां दूसरे स्थानों पर लोग बर्तन आदि बाजारों से किराए पर लाते हैं, इस गांव में इसकी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। गांव वालों ने आपसी तालमेल से पैसे एकत्रित करके थालियां, गिलास, बाल्टियां, दरियां और भोजन बनाने के लिए बर्तन आदि कुछ वर्ष पहले खरीद लिए थे। अब गांव में जिस परिवार में कोई उत्सव या धार्मिक कार्य होता है, यह सामान सहजता से मिल जाता है।
इस सामान को ग्रामीणों ने महिला मंगल दल के सुपुर्द कर रखा है। आपसी एवं विधायक निधि के सहयोग से यहाँ की पौराणिक शिव गुफा का सौंदर्यीकरण किया गया है। यहाँ हर रोज लोग पूजा अर्चना के लिए आते हैं। आपसी सहयोग एवं भाईचारे के बलबूते यहाँ अखंड रामायण जैसे धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन भी हर वर्ष होता है। इन आयोजनों के अवसर पर सामूहिक भोजन भी किया जाता है। लोगों को कभी कभार ही अपने नजदीकी बाजारों में जाने की जरूरत होती है, वरना गांव में ही तीन तीन दुकानें संचालित हैं। यहाँ पर ग्रामीणों को अपनी आवश्यकता का सभी सामान सहजता से उपलब्ध हो जाता है। गांव का पिछला इतिहास देखें तो यहाँ ग्रामीण विकास की यह नींव लगभग 20 वर्ष पहले तत्कालीन ग्राम प्रधान ने रखी थी। उस समय लोग रोजगार के लिए गांव से पलायन कर रहे थे या आसपास के क्षेत्रों में मजदूरी करते थे। तब ग्राम प्रधान ने गांव में दुग्ध व्यवसाय को बढ़ावा देने पर जोर दिया। फलदार पेड़ लगाने के साथ साथ साग सब्जियों को रोजगार से जोड़ने की नसीहत दी। उन्होंने ही शिक्षा के क्षेत्र में गांव को आत्मनिर्भर बनाने का फरमान भी जारी किया। परिवार के हर बच्चे को शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया। उनके इस सपने को साकार होने में भले ही थोड़ा वक्त लगा, पर उन्हीं की यह then है कि आज यह गांव खुशहाल है और सड़क मार्ग से दूर होते हुए भी एक आदर्श गांव के रूप में विकसित है। गांव में बिजली, पानी, पैदल पथ, जंगल, स्कूल, दूरसंचार आदि की सब सुविधाएं हैं। ग्रामीणों के अथक प्रयासों से अब मोटर मार्ग भी स्वीकृत हो निर्माणाधीन है। गांव की स्वच्छता बनी रहे, इसके लिए ग्रामीण माह में एक बार श्रमदान के माध्यम से पूरे गांव की सफाई करते हैं। इस गांव के हर घर में शौचालय है, पानी का निजी कनेक्शन, टेलीफोन और अपना पक्का मकान है। धान एवं गेहूं पिसाई के लिए बिजली से चलने वाली चक्की है। यहाँ के लोग विकास की लड़ाई संगठित होकर खुद ही लड़ते हैं। वर्तमान ग्राम प्रधान का कहना है कि वे ग्रामीण विकास के लिए सरकार की ओर से आई योजनाओं को पारदर्शिता के साथ पहले लोगों के सामने रखती हैं। ग्रामीणों की राय के बाद ही निर्माण कार्य शुरू कराए जाते हैं। जिन कार्यों के लिए सरकार से पैसा नहीं मिलता है, उन्हें सब लोग समय निकालकर श्रमदान के माध्यम से करते हैं। इस गांव के लोगों ने यह बता दिया है कि ग्रामीण विकास केवल सरकार के रहमो करम से ही संभव नहीं है, बल्कि इसके लिए जन जागरूकता के साथ ही पूर्ण साक्षरता एवं ग्रामीणों का आपस में संगठित होना भी जरूरी है। काश रैतोली से अन्य गांव भी प्रेरणा ले पाते।